इस वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं Thermodynamics के टाइप ऑफ सिस्टम की, जो हमको पता है open system, close system and isolated system है। तीन टाइप के सिस्टम होते हैं। अब देखो, अगर मैं एक एग्जांपल छोटा सा लेके बताऊं कि जैसे सपोज करो हमारे पास कोई चाय की कप रखी हुई है नॉर्मल एटमॉस्फेयर में, तो वो धीरे धीरे ठंडी होने लगती है और उसके जो मैटर हैं वो भी एटमॉस्फेयर में क्या होते रहते हैं, मिक्स होते रहते हैं, जैसे वेपर्स वगैरह। तो उसी को हम लोग बोलते हैं ओपन सिस्टम। अब सपोज़ करो उसी चाय के ऊपर मैंने कोई प्लेट वगैरह रख दी, अब एनर्जी तो एक्सचेंज हो रही है बट उसके मैटर नहीं एक्सचेंज हो पाते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं क्लोज सिस्टम। और अगर थर्ड में आइसोलेटेड की बात करूं तो जैसे थर्मस वगैरह हैं, तो उनमें क्या होता है, हमेशा ना तो हीट एक्सचेंज होती है ना और ना ही मैटर एक्सचेंज होते हैं, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोलेटेड सिस्टम।